Welcome friend, my name is Mohammad Ashraf और आप सभी को स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल Asraf tech पर। फ्रेंड, आज के इस Video में हम देखेंगे अगर आपके पास एक Pendrive है और आप अपने फ़ोन से Photo Video किसी भी File को किसी भी Document को Pendrive के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आज मैं आपको एक आसान और जेन्युइन तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने फ़ोन से काफ़ी आसानी के साथ Photo Video कोई सा भी File कोई सा भी Document को आप Pendrive के अंदर सेव कर कर सिक्योर रख सकते हो। अगर आप जानना चाहते हो किस तरह फ़ोन se Pendrive पर ट्रांसफ़र किया जाता है File को, तो इस Video को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को subscribe कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो अभी मेरे पास है सोलह जी बी का Pendrive और एक ओ टी जी कनेक्टर, जिसके थ्रू मैं अपने फ़ोन पर इसे कनेक्ट करूंगा और अपना File को इस पर ट्रांसफ़र करूंगा। सबसे पहले हम अपना ओ टी जी को Pendrive के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। अब हम ओ टी जी को अपने फ़ोन पर कनेक्ट करते हैं। फ़ोन पे कनेक्ट करने के बाद आपका अगर सैमसंग का रेडमी का फ़ोन है तो आपका डायरेक्ट ओ टी जी कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपका ओप्पो वीवो रियलमी का फ़ोन है तो आपका ओ टी जी डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होगा। तो इसे कनेक्ट करने के लिए सिंपली आपको अपना सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको सर्च बार पर जाकर सर्च करना है ओ टी जी। ओ टी जी लिखकर आप जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे ओ टी जी का आपका दो ऑप्शन आ जाएगा। पहले वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे आपको ओ टी जी का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो ओ टी जी है वो यहाँ से चालू हो जाएगा। आपका जो Pendrive है वो यहाँ पर शो होने लगेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा Pendrive यहाँ पर शो हो रहा है, मेरा Pendrive यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। अब हम चलिए चलते हैं सीधा अपने File मैनेजर के अंदर। अब हम आपको दिखलाते हैं किस तरह आप अपने फ़ोन से किसी भी File को, किसी भी Photo को, किसी भी Video को काफ़ी आसानी के साथ Pendrive के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो File मैनेजर है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। मेरे यहाँ पर पिक्चर शो हो रहा है, Video शो हो रहा है और मेरे फ़ोन पर जितना भी सॉन्ग है वो यहाँ पे शो हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको Document का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। मैं इनमें से चारों को चाहूँ तो अपने Pendrive के अंदर काफ़ी आसानी के साथ ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। Pendrive के अंदर Photo Video File को ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा आप कौन सा ट्रांसफ़र करना चाहते हो। मैं यहाँ पे Video ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। सिंपली मैं Video पर यहाँ पे क्लिक करता हूँ। मेरे फ़ोन पे जितना सारा Video है वो यहाँ पे आ चुका है। मैं जिस भी Video को यहाँ पे चाहूँ काफ़ी आसानी के साथ Pendrive के अंदर ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। सबसे पहले आपको उस Video को सिलेक्ट करना है जिस भी Video को आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इस Video को यहाँ से सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा।
एक है यहाँ पे शेयर का, एक है कॉपी का, एक है कट का और एक है डिलीट का। तो हमें क्या करना है, हमें अपने फ़ोन से Pendrive के अंदर इसे कॉपी करना है। अगर आप कट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन से हटकर आपके Pendrive के अंदर जाकर सेव हो जाएगा। मैं चाहता हूँ मेरे फ़ोन पे भी रहे और मेरे Pendrive के अंदर भी रहे, इसलिए मैं कॉपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। कॉपी पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, एक है आपका फ़ोन डिवाइस का और एक है ओटीजी का। सिंपली हमें ओटीजी पे ट्रांसफ़र करना है। ओटीजी पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको ओटीजी के अंदर जितना सारा फोल्डर बना हुआ है वो यहाँ पर शो होगा। आप चाहे तो यहाँ से एक न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। न्यू फोल्डर में यहाँ पे मैं ओके करता हूँ। मेरा यहाँ पर न्यू फोल्डर बनकर रेडी हो चुका है। मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे मैं पेस्ट वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करता हूँ, मेरा जो Video है Pendrive के अंदर आके काफ़ी आसानी के साथ सेव हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो पेस्टिंग है वो चल रहा है। मेरे फ़ोन से मेरे Pendrive के अंदर मेरा जो Video है वो काफ़ी आसानी के साथ ट्रांसफ़र हो रहा है। इसी तरह अगर आप भी कोई सा भी Photo हो, कोई सा भी Video हो, कोई सा भी File या फिर कोई सा भी Document को आपको सेम प्रोसेस को यूज़ करेंगे, आप काफ़ी आसानी के साथ अपना Photo Video कोई सा भी Document को काफ़ी आसानी के साथ Pendrive के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे आपको Document अगर ट्रांसफ़र करना है, सिंपली आपको अपना Document को सिलेक्ट करना है और यहाँ से कॉपी वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ओटीजी को सिलेक्ट करना है। जिस भी फोल्डर पर इसे सेव करना चाहते हैं उस फोल्डर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप पेस्ट पर क्लिक करेंगे, ये File जाकर आपके Pendrive के अंदर सेव हो जाएगा। I hope आप सभी को समझ में आई होगी। फ्रेंड, अगर आप भी अपने फ़ोन से किसी भी Photo Video File Document को Pendrive के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, सेम प्रोसेस को आप यूज़ करेंगे।